तो भाई ipl 2024 में Royal Challengers Bengaluru का सफर ऑलमोस्ट खत्म हो ही गया है, मगर फिर भी यार फैंस से रिक्वेस्ट है कि तैयार हो जाइए फिर से किंग वर्सेस प्रिंस का बैटल देखने के लिए। अब पिछले मैच में तो किंग ने कमाल कर दिया था, लेकिन इस मैच में शायद प्रिंस कम बैक कर ले।
Please subscribe to our channel.
तो हेलो गाइज, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त मयंक, और आज हम आपके लिए करेंगे ipl के मैच नंबर 52 का प्रीव्यू, जहां Royal Challengers Bengaluru और Gujarat Titans फिर से भिड़ेंगे। तो भाई देखो यार, पहले इससे पहले भी इनका मुकाबला हुआ इस सीजन, बहुत धोया Will Jacks और विराट कोहली ने, एकदम पानी निकाल दिया पूरा गुजरात का, हालत खराब कर दी और 9 विकेट से 200 का टारगेट आराम से चेज कर लिया। तो यहां पर अब प्रिंस को थोड़ा सा बदला लेने की जरूरत है भाई साहब। तो देखो मतलब पता चल ही जाएगा क्या होगा। तो सबसे पहले तो हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लेते हैं गुजरात टाइटंस और Royal Challengers Bengaluru का। तो वहां पर देखो भाई, गुजरात टाइटंस 3 मैचेस जीती है, Royal Challengers Bengaluru 2 मैचेस जीती है, यानी कि 5 मैचेस दोनों के बीच में खेले गए हैं। अब इसी सीजन पिछला मुकाबला मैंने बता ही दिया, 9 विकेट से RCB जीत गई थी। Will Jacks ने शतक लगा दिया था, विराट कोहली ने 70 रन बनाए थे, दोनों ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की थी। तो मजा तो बड़ा आया था यार, मेरे को बहुत मजा आया था। क्या धोया Will Jacks ने एकदम, राशिद खान, नूर अहमद, किसी को नहीं छोड़ा। तो इस बार तो भाई थोड़ा बदला लेने को देख रहे हो गुजरात वाले। अब भाई देखो आते हैं कि इस मैच में पिच रिपोर्ट कैसी है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो ये मैच खेला जाएगा बैंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में, जो कि RCB का होम ग्राउंड है, और इस बार इनकी होम ग्राउंड में ही मत मारी गई है। होम ग्राउंड में सिर्फ एक मैच जीती है RCB की टीम, वो भी पंजाब किंग्स से स्टार्टिंग ऑफ द सीजन में। हम लोग ऑलरेडी मिड सीजन क्रॉस कर चुके हैं, मई आ गया भैया, मार्च में ipl स्टार्ट हुआ था। तो भाई देखो पंजाब किंग्स के खिलाफ मैच जीते थे यहां पे, उसके अलावा यहां पे जितने मैचेस RCB खेली है सब हारी है। तो भाई थोड़ी तो यहां पर मेहनत करनी पड़ेगी RCB वालों को भी, हायो रब्बा हायो रब्बा हो जाएगा वरना इनका। तो भाई अब यहां पर मैच खेला जाएगा बैंगलुरु में, और बैंगलुरु में तो आपको पता ही है कि टॉस जीत के आप पहले बैटिंग ही क्यों ना ले लो, 240 250 बना देना, समझे? क्योंकि कोई सुनिश्चित नहीं है कि यहां कितना चेज हो सकता है। यहां पे बहुत रन लग जाते हैं, यहां बारिशें ही हो जाती हैं छक्के और चौकों की। तो चिन्नास्वामी का ग्राउंड है, रिस्क मत लेना, ठीक है। अब बाकी भाई फाइनली बात करते हैं कि प्रेडिक्टेड प्लेइंग 11 कैसी होगी। तो RCB की तो मुझे नहीं लगता ज्यादा चेंजेस करेंगे वो लोग, पिछला मैच जीत कर आ रहे हैं। तो वहां पर RCB की प्रेडिक्टेड प्लेइंग 11, वहां Virat Kohli, Faf du Plessis opening करते हुए नजर आएंगे। उसके बाद नंबर 3 पर Will Jacks, फिर रजत पाटीदार, फिर ग्लेन मैक्सवेल, उसके बाद Dinesh Karthik, Cameron Green, Mahipal Lomror, करण शर्मा, मोहम्मद सिराज और यश दयाल। इंपैक्ट प्लेयर के रूप में स्वप्निल सिंह आपको खेलते हुए नजर आएंगे। चलिए भाई अब देखते हैं कि इनके जो ओपोनेंट हैं, ओपोनेंट गुजरात वाले, उनकी प्लेइंग इलेवन कैसी होगी। तो वहां कप्तान शुभमन गिल और wicket keeper Wriddhiman Saha opening करेंगे। नंबर तीन पर आएंगे साई सुदर्शन, फिर David Miller, Azmatullah Omarzai, Rahul Tewatia, Shahrukh Khan, Rashid Khan, R Sai Kishore, Noor Ahmad, Mohit Sharma. Impact player के रूप में संदीप वॉरियर को आप खेलते हुए देख सकते हैं, या फिर एक एक्स्ट्रा बैटर अगर ये लोग खिलाना चाहें तो वो भी ऑप्शन में है, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो भैया मजा आने वाला है इस मैच में भी, बिल्कुल मतलब टाइट मैच होने वाला है। तो भाई ये हमने किया आपके लिए ipl के मैच नंबर 52 का प्रीव्यू, गुजरात टाइटंस RCB। अपने टीम पिक कर लो और कमेंट्स में हमें अपने प्रेडिक्शंस जरूर बताओ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए and please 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 subscribe to this channel here, Studio Adda जिसका नाम है, क्योंकि this is the one stop destination for all your entertainment. Bye bye.